जय श्री श्याम, राधे राधे radharukmankirasoi में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे masala corn khichdi। भुट्टे से बना के ये तैयार करेंगे, बहुत टेस्टी बनती है फ्रेंड्स ये। और अभी भुट्टे बहुत आ रहे हैं मार्केट के अंदर, तो देसी भुट्टे आप लेकर आइए और इसे ज़रूर से बनाइए। ये बच्चों को बहुत पसंद आती है, ख़ास तौर से आप इसको उनके टिफ़िन में भी दे सकते हैं, लंच या डिनर या ब्रेकफास्ट कभी भी एंजॉय कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो देखिए, इसके लिए मैंने यहाँ पर चार भुट्टे ले लिए हैं। अच्छे से मैंने इनको साफ़ कर लिया है। ऊपर जो बाल वगैरह इनके लगे हुए आते हैं वो आप अच्छे से साफ़ कर लें। और आपको देसी भुट्टे ही लेने हैं, अमेरिकन corn नहीं लेने। तो अब हम क्या करेंगे, मीडियम ग्रेटर से इनको ग्रेट कर लेते हैं। तो मैंने एक ग्रेटर ले लिया है और मीडियम ग्रेटर से मैं इसको ग्रेट कर लेती हूँ। ना ही तो बहुत ज़्यादा बारीक करना है, ना बहुत ज़्यादा मोटा ग्रेट करना है आपको इसको। इस तरह से आप ग्रेट कर लीजिए। अगर आपको ग्रेट करने में दिक्कत आ रही है तो आप इसके दाने निकाल लीजिए और मिक्सर में इसको दरदरा पीस कर तैयार कर लीजिए। वैसे अगर आप ग्रेट करेंगे तो आसानी से हो जाएगा, फाइबर रहने दीजिए, खाली दाने दाने इनके आप ग्रेट कर लीजिए। तो देखिए, इस तरह से आपको ग्रेट कर लेना है। तो चलिए मैं सारा ग्रेट कर लेती हूँ पहले। तो लीजिए, मैंने पूरा ये कद्दूकस कर लिया है। तो मैंने यहाँ पर लिए थे चार भुट्टे, जिसमें से मैंने तीन भुट्टे कद्दूकस कर लिए और एक मैंने रख दिया है, क्योंकि मुझे इतना सफिशिएंट है। आपको जितना लगता है आप उतना ले लीजिए। फिर देखिए, हमने एक पैन ले लिया है और पैन के अंदर हम डाल देते हैं दो चम्मच बेसन। बेसन को हमें ड्राई रोस्ट करना है, कुछ भी नहीं डालना है, सूखा ही आप इसको भूनकर तैयार कर लीजिए सुनहरा होने तक। और ये काम आपको मीडियम टू स्लो फ्लेम पे करना है, बहुत ज़्यादा गैस की फ्लेम को हाई आप नहीं रखें। और इसको भूनकर तैयार कर लें अच्छे से चलाते हुए। लगातार आपको इसको चलाना है, बीच में रोकना नहीं है, वरना जो बेसन का कलर है वो सुंदर नहीं आएगा बिल्कुल भी। तो बस लगातार इस तरह से चलाते हुए स्लो फ्लेम के ऊपर आप इसको भून लीजिए। देखिए, मैंने इसको सुनहरा भून लिया है। तो बस इसको तो हम निकाल लेते हैं और पैन को साफ़ कर लेते हैं। तो उसको मैंने निकाल दिया है। फिर मैंने एक पैन के अंदर डाल दिया है एक बड़ा चम्मच घी। आप इसको ऑयल में भी बना सकते हैं, लेकिन अगर आप इसको घी में बनाएंगे ना तो इसका टेस्ट बहुत ही अलग हटकर आएगा, बहुत टेस्टी बनेगा, इसलिए मैंने इसको घी में बनाया है। फिर इसमें हम डाल देते हैं गर्म होने पर वन फोर चम्मच हींग और आधा चम्मच इसमें डाल देंगे हम काली सरसों, आधा चम्मच जीरा और आधा चम्मच सौंफ डाल देते हैं। तीनों चीज़ें इसमें डालनी बहुत ज़रूरी है, इनका फ्लेवर बहुत बढ़िया आएगा, तो आप इनको ज़रूर से डालें, बिल्कुल भी स्किप ना करें, क्योंकि इसको हम बनाने वाले हैं बिल्कुल गुजराती स्टाइल में। तो मैंने इसमें डाल दिया है मीठे नीम के पत्ते। अगर ताज़ा हैं तो ताज़ा डाल दीजिए, अगर सूखे मीठे नीम के पत्ते हैं तो आप सूखे भी यूज़ कर सकते हैं। अच्छे से एक बार मैंने इनको चला दिया है, ये चटकने लगे तो मैंने इसमें एक हरी मिर्च और एक इंच अदरक का टुकड़ा ले लिया था, उसको मैंने बारीक बारीक कट कर लिया है, वो इसमें डाल दिया है। घी में इनको अच्छे से भून लीजिए। जब ये घी में भुनेंगे ना तो इनकी खुशबू बहुत बढ़िया आती है। तो बस इनकी बहुत ही अच्छी सी खुशबू आने लगी है। फिर मैंने इसमें डाल दिया है ग्रेट किया हुआ हमारा भुट्टा, जो हमने corn को ग्रेट करके रखा था वो सारा इसके अंदर डाल देते हैं।
अब इसको भी हमें भूनकर तैयार करना है सात से आठ मिनट के लिए। अब मीडियम टू स्लो फ्लेम पर इसको लगातार चलाते हुए भूनकर तैयार कर लीजिए। इसका जो कलर है वो चेंज होने लगेगा और जब ये अच्छे से भुन जाएगा ना तो खुशबू भी बहुत बढ़िया आएगी। अगर आपकी पतली कढ़ाई है और नॉन स्टिक नहीं है तो एक बार ये हल्का हल्का चिपकने लगेगा तले में, तो आप इसको लगातार चलाते रहें। जैसे जैसे ये सिकने लगेगा ना ये कढ़ाई अपने आप छोड़ देगा। मेरा ये नॉन स्टिक पैन है इसलिए बिल्कुल भी नहीं चिपक रहा है। आप थोड़े से मोटे तले की कढ़ाई में ही इसको बनाएं ताकि ये चिपके ना बिल्कुल भी। और देखिए इस तरह से लगातार चलाते हुए हमको भून लेना है। फ्रेंड्स, मैंने पहले भी मसाला corn khichdi की रेसिपी शेयर की है जिसमें मैंने sweet corn और राइस की खिचड़ी बनाई थी जो आप लोगों को बहुत पसंद आई। मैं उसका लिंक फिर से एक बार दूंगी, जिन लोगों ने नहीं देखी है प्लीज़ उसे एक बार आप ज़रूर से देखिएगा। तो देखिए भूनते भूनते इसका कलर बिल्कुल चेंज हो चुका है और कितना दानेदार इसका टेक्सचर आ चुका है। तो बस अब इसमें हम डाल देते हैं कुछ मसाले, जैसे कि मैंने डाल दिया है हल्दी पाउडर वन फोर चम्मच और आधा चम्मच मैं इसमें डाल देती हूँ धनिया पाउडर। इन मसालों को भी अच्छे से पहले इसमें मिक्स कर देते हैं और पूरा प्रोसेस आप स्लो टू मीडियम फ्लेम पे ही कीजिएगा ताकि ये बहुत अच्छी बनेगी। आधा चम्मच मैंने इसमें लाल मिर्ची पाउडर डाल दिया और मसालों की क्वांटिटी आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। अगर ज़्यादा स्पाइसी पसंद है तो थोड़ा सा बढ़ा दीजिए, कम पसंद है आपको तो थोड़ा सा कम भी कर सकते हैं। अब जो भुना हुआ बेसन हमने तैयार किया था वो मैंने इसके अंदर डाल दिया है और स्वादानुसार डाल देंगे इसके अंदर नमक और दोनों को बढ़िया से मिक्स कर देंगे। फ्रेंड्स, ट्रेडिशनली इसके अंदर बेसन ज़रूर से डाला जाता है तो इसका फ्लेवर बहुत बढ़िया आता है, तो आप इसमें बेसन ज़रूर से डालें। ये इंदौर की फेमस corn khichdi है, इसके अंदर बेसन को ज़रूर से डालते हैं तभी इसका फ्लेवर बहुत बढ़िया आता है। फिर इसमें डाला जाता है दूध। ये दूध डालकर ही बनाया जाता है इसलिए मैं इसमें दूध डाल रही हूँ। मैंने एक कप दूध ले लिया है पहले, ये मेरे 200 ग्राम का कप है तो मैंने इसमें आधा डाल दिया है। पहले एक बार मिक्स कर देते हैं, फिर हम पूरा दूध डाल के इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे। और देखिए डालते ही मकई ने इसको एब्जॉर्ब कर लिया है और ये फूलने लगा है। फिर से मैंने इसके अंदर आधा कप जो बचा था वो भी ऐड कर दिया है और बढ़िया से मिक्स कर देते हैं। और जैसे ही इसमें आप दूध डालेंगे ये अच्छे से फूलने लगेगा। आप चाहें तो यहाँ पर पानी भी डाल सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, आधा पानी और आधा दूध भी डाल सकते हैं। फिर देखिए थोड़ा सा मुझे अभी लग रहा है कि और फूलेगा तो मैंने इसके अंदर आधा कप दूध और ले लिया है और इस बार मैंने इसमें मलाई भी ली है साथ में। तो जब मलाई अपना घी इसमें छोड़ देगी तो फ्लेवर और भी अच्छा हो जाएगा इसका। तो मैंने कुल मिला के तीन भुट्टे लिए थे, उसके अंदर मैंने 300 ग्राम दूध का यूज़ कर लिया है। अच्छे से इसको भी मिक्स कर देते हैं। आप आधा पानी आधा दूध इस तरह से भी ले सकते हैं। तो देखिए जैसे जैसे मैं इसमें दूध डाल रही हूँ ये पूरा अपने अंदर एब्जॉर्ब कर रहा है। तो अभी भी इसको थोड़ा सा हमको फुलाना है, तो हम क्या करेंगे इसमें आधा कप पानी डाल देंगे क्योंकि हम इसको पकाएंगे सात से आठ मिनट के लिए ढककर स्लो फ्लेम पे, ताकि बहुत अच्छा फ्लेवर हो जाए मसालों का इसमें। तो उस समय हम क्या करेंगे इसमें आधा कप पानी डाल देते हैं ताकि इसकी जो ये थोड़ा सा पतला हो जाए तो उसको पकने में अच्छे से जगह मिल सके।
और ये बढ़िया से फूल कर हमारा तैयार हो सके। तो बस मैंने आधा कप इसमें पानी डाल दिया है और अच्छे से इसको मिक्स कर दिया है। अब इसको हम ढककर छोड़ देते हैं सात से आठ मिनट के लिए और इसको अच्छे से पकने देते हैं। तो सात से आठ मिनट हो चुके हैं, इसको चेक कर लेते हैं। देखिए बहुत ही अच्छे से ये फूल चुका है और बस इसी तरह से हमको ये खिचड़ी बना के तैयार करनी है। ना बहुत ज़्यादा सूखी सूखी बनाएंगे, ना बहुत ज़्यादा पतली बनाएंगे, क्योंकि जब इसको हम ढककर छोड़ देंगे ना अभी पंद्रह मिनट के लिए तो ये अच्छे से फूल जाएगी। और फिर देखिए इसमें गुजराती फ्लेवर देने के लिए मैंने डाल दी है दो चम्मच शुगर। आप यहाँ पर गुड़ का यूज़ भी कर सकते हैं, यानी कि जैगरी। और फिर खट्टा मीठा फ्लेवर देने के लिए मैं इसमें डाल देती हूँ एक बड़े साइज का नींबू ले लिया, उसका मैंने रस निकाल लिया था, वो मैंने इसमें ऐड कर दिया है और अच्छे से इसको मिक्स कर देते हैं। ट्रेडिशनली ये खट्टा मीठा ही बनाया जाता है, लेकिन अगर आपको मीठा फ्लेवर पसंद नहीं है तो आप शुगर को स्किप कर दीजिए। और पूरा पकने के बाद में एक बड़ा चम्मच भर के मैंने इसमें फिर से घी का डाल दिया है। बहुत अच्छा लगेगा ऊपर से जब आप इस तरह से इस पर घी डाल देंगे तो। आप अगर चाहते हैं तो आप इसको सर्व करते समय भी डाल सकते हैं। जैसे आप गरम-गरम इसको सर्व करेंगे प्लेट में तो उस समय भी एक चम्मच भर के आप इसमें घी का डाल सकते हैं। फिर आप इस समय उसको स्किप कर दीजिएगा। और फिर बहुत अच्छा फ्लेवर देने के लिए मैंने एक नारियल का गोला ले लिया, उसको मैंने ग्रेट कर लिया था तो वो मैंने इसके ऊपर डाल दिया। इसका फ्लेवर इसमें बहुत ही ज़्यादा बढ़िया आएगा, तो आप ज़रूर से डालिएगा। और फिर मैंने धनिया की पत्ती डाल ली है। तो एक बार तो इसको डालने के बाद में बहुत ही अच्छे से हम मिक्स कर देंगे ताकि इनका फ्लेवर इसके अंदर अच्छे से आ सके। और फिर जब इसको हम सर्व करेंगे ना तब ऊपर से भी आप ज़रूर से गार्निशिंग कीजिएगा नारियल के गोले से और धनिया पत्ती से। इसको ढककर छोड़ देते हैं, गैस की फ्लेम को बंद कर दिया है। दस पंद्रह मिनट के लिए ढका रहने दीजिए इसको, बहुत अच्छा से इसमें खुशबू हो जाएगी नारियल के गोले की। और फिर इसको आप सर्व कीजिए गर्मा गर्म ही। इसको आप गरम गरम ही सर्व कीजिएगा, ठंडा ये अच्छा नहीं लगेगा, तो गर्मा गर्म इसका टेस्ट दुगना हो जाएगा। अगर आप इसको थोड़ा सा और पतला रखना चाहते हैं तो आप इसमें गर्म पानी डाल के भी इसको सेट कर सकते हैं, पर इस तरह से खाएंगे ना ये बहुत टेस्टी लगता है। और फिर मैंने ऊपर से फिर से इस पर डाल दिया है थोड़ा सा नारियल का गोला और धनिया की पत्ती डाल देते हैं गार्निशिंग के लिए। तो लीजिए फ्रेंड्स, हमारी बहुत ही बढ़िया bhutte ki khichdi बनके तैयार हो चुकी है। बहुत टेस्टी लगती है फ्रेंड्स, ये बच्चों को भी बहुत पसंद आती है और हेल्दी भी बहुत ज़्यादा है। तो आप इसको ज़रूर से ट्राई कीजिएगा। और अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आती है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल को ज़रूर से प्रेस कीजिए ताकि जब भी कोई वीडियो डालूं तो उसका नोटिफिकेशन आप लोगों तक तुरंत पहुंच सके। और ये बिल्कुल फ्री है। जय श्री श्याम, राधे राधे।